नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता शर्मा आपके अपने यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे मैडम इतने दिन कहाँ थी, कई दिन से वीडियो नहीं डली। कुछ कारण रहे, कुछ स्वास्थ्य संबंधी थे, कुछ दूसरे भी थे। पहले मैंने बड़े तन्मयता से वीडियो डाली और अब भी आगे कोशिश करूँगी रोज़ वीडियो आती रहे। इसमें कुछ थोड़ी सी प्रोत्साहन की कमी रही क्योंकि मेरे साथी सभी वीडियो देखते हैं लेकिन लाइक करना शायद भूल जाते हैं। तो हम इस पर एक टारगेट रखते हैं कि इस वीडियो पे कम से कम 200 लाइक ज़रूर आए और जो नए दोस्त आए हैं वो सब्सक्राइब करें। और अब एक नया चैप्टर है हमारा, एक नया टॉपिक है एनसीईआरटी की बुक्स। बहुत सारे मेरे विद्यार्थियों ने मुझे कहा कि एनसीईआरटी करवाओ मैडम। एनसीईआरटी के मुख्य मुख्य टॉपिक को लेकर मैं नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ चारों क्लासों ले की ये वीडियो अलग अलग रूप में लेके आऊँगी। दो भागों में मैंने बांटा है, जैसे नाइन्थ को पहला गद्य खंड और दूसरा काव्य खंड। इसके साथ साथ थोड़ा लेखक परिचय की भी बात करेंगे। और चलिए आइए देखते हैं वीडियो और इसमें हम आगे करते हैं किस हिसाब से करें। मैंने कोशिश की है पूरा कवर करने की, फिर भी अगर कोई कमी रह गई हो तो आप उसमें बाद में बताना। और वीडियो शुरू से अंत तक ज़रूर देखें क्योंकि देखोगे तभी छोटी छोटी चीज़ें कवर होगी। चलिए देखिए, सबसे पहले बात करते हैं हम नौवीं के सिलेबस की। अगर नौवीं के सिलेबस की बात करें तो पहला पाठ है हमारा दो बैलों की कथा, हीरा और मोती है दो बैल। मुंशी प्रेमचंद उसके लेखक है। दोस्तों, हम सभी जानते हैं मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में। मुंशी प्रेमचंद जी ने लगभग सवा तीन सौ के करीब तो कहानियाँ लिखी और साढ़े ग्यारह उपन्यास थे उनके। मंगलसूत्र अधूरा उपन्यास था। तो आपको ये पाठ पढ़ने से पहले मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में भी जानना पड़ेगा। मुंशी प्रेमचंद जी थे क्या? मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में यदि बात करें तो उनका मूल नाम धनपत राय था। दोस्तों, वैसे आप नोट कर सकते हो ये चीज़ें। उनका मूल नाम धनपत राय था। उनका जन्म इकतीस जुलाई 1880 में हुआ था और वो उर्दू में नवाब राय के नवाब राय के नाम से लिखते थे और हिंदी में प्रेमचंद के नाम से लिखते थे। आप यूँ मान के चलिए कि प्रेमचंद जी का जीवन बड़ा संघर्ष भरा था। लगभग सोलह साल की उम्र में इन्होंने नौकरी कर ली थी क्योंकि पिता की मृत्यु हो गई थी। सौतेली माँ का व्यवहार भी अच्छा नहीं था, इनकी शादी भी जल्दी हो गई थी। अध्यापकी करी, उसके बाद पढ़ते रहे और फिर इंस्पेक्टर बने और उसके बाद गांधी जी के आह्वान पर इन्होंने नौकरी भी छोड़ दी थी और असहयोग आंदोलन में कूद पड़े थे। और इस प्रकार करते करते जो है इन्होंने साथ साथ लेखन कार्य भी किया। इनका, इनकी मृत्यु हो गई थी 1936 में। तो ये चीज़ें जो मुख्य मुख्य पॉइंट है ये तो हमें याद रखने ही रखने हैं। इसके अलावा एक दो चीज़ें और भी है प्रेमचंद जी से जुड़ी हुई। ये प्रगति प्रगतिशील लेखक संघ के अध्यक्ष भी रहे 1935 में, जो संघ की स्थापना लंदन में हुई थी और 36 में उसका जो है वो प्रयाग में उसका सम्मेलन हुआ था, उसकी अध्यक्षता भी इन्होंने की थी। इनका आखिरी उपन्यास था मंगलसूत्र जो अधूरा रह गया था और इनका प्रौढ़ उपन्यास है गोदान। और इसी प्रकार इनकी आखिरी कहानी थी कफन। और वैसे यूं कई बार एक ये भी हो जाता है कि इनकी एक अधूरी कहानी कौन सी थी, वो थी क्रिकेट, जो बाद में इनके पुत्र ने छपवाई थी इनकी मृत्यु के दो साल बाद। एक बार किसी पेपर में पूछा भी गया था।
तो जो इनकी लगभग साढ़े तीन सौ कहानियाँ हैं, वो सारी कहानी मानसरोवर के आठ भागों में और जो प्रेमधन में संकलित है। उसके अलावा इनके उपन्यास सेवा सदन, करबला, करम जो ना, निर्मला, गोदान, ये सभी इनके उपन्यास है। ये आपने प्रेमचंद में पहले भी पढ़ा होगा, इनको आपको अच्छे से याद करना पड़ेगा। और इनकी मुख्य मुख्य कहानी, जैसे पहली कहानी पंच परमेश्वर थी, बड़े घर की बेटी, बूढ़ी काकी, दो बैलों की कथा, नमक का दरोगा, ये मुख्य मुख्य चीज़ें जो सिलेबस से संबंधित है वो आपको अवश्य याद करनी है। तो चलिए, दो बैलों की कथा में क्या है, मुंशी प्रेमचंद जी ने किसान के जीवन से संबंधित है। दो बैलों का मालिक जो है उसका नाम है झूरी। वो अपने बैलों से बहुत प्यार करता है, लेकिन उसकी पत्नी इससे जलती है और इसी कारण उन दोनों बैलों को अपने भाई के पास अपने भाई को कहती है कि इन बैलों को ले जा। और इसी दौरान जो है ना वो भाई ले जाता है और उन बैलों की वहाँ पे उनका मन नहीं लगता, वो वहाँ से भाग जाते हैं और फिर वहाँ से दोबारा फिर ले जाता है और फिर दोबारा भाग जाते हैं और फिर इस प्रकार एक जो है कांजी होश में उनको रख दिया जाता है और फिर वहाँ से भी भाग आते हैं। अंत बड़ा सुखद है, दोनों बैल अपने मालिक के पास आ जाते हैं। इस दौरान जो है ना बहुत सी घटना घटी बीच बीच में, जो मुख्य मुख्य बात है वो प्रश्नों के माध्यम से यहाँ जो स्पष्ट करनी होगी वो मैं कर दूंगी आपके साथ। तो देखिए, पहला, दो बैलों की कथा किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये बात तो हमें बताने की जरूरत नहीं है, उत्तर साथ ही हमारी प्रेमचंद जी ने लिखी है। इसी प्रकार ऑप्शन रहेंगे हमारे, जैसे यहाँ पे ऑप्शन है प्रेमचंद ने लिखी है। जानवरों में किसे सबसे ज़्यादा बुद्धिहीन समझा जाता है, यानी कि मूर्ख किसे समझा। यहाँ प्रेमचंद ने कहा कि गधा बहुत मूर्ख है, क्योंकि गधा जो है वो कुछ भी नहीं बोलता, और वो गधे का की तुलना उन्होंने बैल से करते हुए उसका जिक्र किया था। लेकिन कहता है बैल को कभी कभी गुस्सा आता है तो गधे से तो वो थोड़ा शाना ही है। ब्याई हुई गाय किसका रूप धारण कर लेती है, वो सिंहनी के बराबर हो जाती, क्योंकि अपने बच्चे की रक्षा करने के लिए। गधा किस महीने में एक आध बार कुलेल करता है, कुलेल करना मतलब लिट लिटी लगाना है, थोड़ा सा उसमें रोमांच आता है, तो बैसाख का महीना ऐसा होता है जिसमें गधा कुलेल करता है। पांचवा प्रश्न है हमारा, लेखक के अनुसार गधे में किन के गुण पराकाष्ठा को पहुंच गए। अब ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। लेखक ने कहा कि ऋषि मुनियों के, कहता है कि ऋषि मुनियों ने इतने सारे प्रवचन दिए, उन्होंने कहा कि शांत रहना चाहिए, जो दूसरा कुछ भी करे उसकी जो ना प्रतिक्रिया गुस्से में नहीं करनी चाहिए। तो कहता है सारे गुण गधे में आगे, गधे को बेचारे कुछ भी कहते रहो बेचारे को वो कोई प्रतिक्रिया नहीं करता। उसके बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है अगला, बच्चिया का ताऊ किसे कहा गया है। यहाँ पर बच्चिया का ताऊ, एक बार ये मुहावरा भी है, कई बार ऐसे भी पूछ लिया जाता है। बैल को बच्चिया का ताऊ कहा है, लेखक कहता है कि बच्चिया का पिता जो है वो सांड है, तो बैल जो है वो उसका ताऊ बन गया है। यहाँ पर बच्चिया का ताऊ होना मुहावरा है, जिसका मतलब है मूर्ख होना या बेवकूफ़ होना। उसके बाद है झूरी के बैलों का क्या नाम था, हीरा और मोती। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। झूरी के बैलों का नाम हीरा और मोती। झूरी के साले का क्या नाम था, गया नाम था झूरी के झूरी के साले का, गया नाम से जाना जाता था उसको। उसके बाद अगला प्रश्न है, गांव के इतिहास में कौन सी घटना अभूतपूर्व थी। यानी कि यहाँ पर गांव का जिक्र किया है, जब किसान जीवन का आएगा तो स्वाभाविक है गांव का जीवन का भी आएगा। तो जब झूरी के बैल अपने आप ही रास्ता खोजते खोजते गया के घर से उसके अपने झूरी के घर में वापस आ गए थे तो इस बात के बारे में लोग बहुत जाकर जो ना घर आना वापस बैलों का इसके बारे में काफ़ी विचार विमर्श कर रहे थे। उसके बाद है अगला दसवां बैलों के घर लौटने पर उनका अभिनंदन करने का निश्चय किसने किया? बाल सभा ने। जो बच्चे थे, जो बैलों को बहुत प्यार करते थे, बच्चे भी, बच्चे तो निरीह प्राणी होते हैं, उन्होंने कहा कि हम इनका अभिनंदन करते हैं, हमारा इसका है बाल सभा आएगा। उत्तर डी। उसके बाद गया के घर में घर से भाग कर आए हुए बैलों को देखकर झूरी की पत्नी पर क्या प्रभाव पड़ा? जैसे ही मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो बैलों से जलती थी और जब उसके भाई के घर से भाग कर आ गए तो वो जल उठी थी, यानी कि पूरी तरह से वो बहुत ज़्यादा ईर्ष्यालु हो गई थी। दूसरे दिन गया बैलों को कैसे ले गया? अब गया जो था वो क्या था, पहले बैल भाग के आगे थे, वो खुट्टे जो तो उसने खुट्टे से बांधे हुए थे तो वो तोड़ के आगे थे रस्सा। तो दूसरे दिन वो बड़ा चिढ़ के आया और उसने पहले दिन तो वो अपने वैसे ले गया था उनको, दूसरे दिन गाड़ी में जोत के ले गया उनको और बहुत पीटता हुआ लेकर गया था गाड़ी में जोत के। उसके बाद है गया ने बैलों को किससे बांधा? घर जाकर उसने पहले तो आराम एक पतली सी रस्सी से बांधा था जिससे वो टूट के आगे थे, लेकिन दूसरी बार उसने मोटी रस्सियों से बांधा ताकि वो खुला के वापस से अपने मालिक के पास यानी कि उसके जीजा के पास ना चले जाए। उसके बाद झूरी के बैलों ने नाद की तरफ आंख तक क्यों नहीं उठाई? अब नाद क्या होता है जिसमें घास फूस डालते हैं उनके लिए, जिसको हमारे इधर ठाण भी बोलते हैं, तो उसका साहित्यिक नाम है वो नाद होता है। नांद की तरफ आंख तक क्यों नहीं उठाई? क्योंकि झूरी के बैलों को लग रहा था कि हमारा अपमान किया है इसने गया ने, तो हम इसके घर का खाना नहीं खाएंगे, इसलिए उन्होंने बिल्कुल भी खाना नहीं खाया या खाने की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। मुझे मारेगा तो मैं भी एक दो को गिरा दूंगा, यह कथन किसका है? हीरा और मोती दो बैल थे, तो यह आपस में बात करते हैं अपनी मूक भाषा में, तो उसने मोती ने कहा था हीरा से कि वह मुझे मारेगा तो मैं भी उसको मारूंगा। मोती थोड़ा गुस्से वाला था, हीरा थोड़ा शांत था। हमारी जाति का यह धर्म नहीं है, यह कथन में किसकी जाति की ओर लेखक ने संकेत किया है? जब दोनों बैल आपस में बात करते हैं तो ये उनकी जाति की, बैल की जाति की बात है, यहाँ पे बैल ए इसका उत्तर। उसके बाद सत्रहवां है, गया के घर में झुरी के बैलों की रोटियां किसने दी थी? अब गया की एक छोटी लड़की थी, गया की जो बीबी, गया की दो शादी हो रही थी, वो पहले पहले वाली की लड़की थी वो, और वो बहुत ही, उसकी माँ उसको बहुत तंग करती थी और वो उन बैलों में अपनी छवि देखती थी और इस कारण छुपा छुपा के जो है अपनी रोटी बैलों को देती थी वो छोटी लड़की ने। उसके बाद अठारहवां प्रश्न है, गया के घर में झूरी में घर में झूरी के बैलों को रस्सी किसने खोली थी? अब वो मोटी मोटी रस्सियों से बांध दिया था, अपने आप तो खुल नहीं रही थे, तो लड़की धीरे से देखा उसने कि ऐसे तो खुल नहीं पाएंगे, तो वो अपना रात को गई अंधेरे में और उसने उन दोनों बैलों की रस्सियाँ खोल दी थी। उन्नीसवां प्रश्न है हमारा, हीरा मोती भूख से व्याकुल होकर खेत में क्यों चरने लगे? अब भूख से तो व्याकुल थे क्योंकि उन्होंने गया के घर कुछ भी नहीं खाया था।
इसलिए वो खेत में क्या करने लगे, मटर की बेल खड़ी थी बहुत सारी और उनको तो भूख लगी हुई थी तो मटर की बेल जो थी वो मटर के खेत में गए और मटर खाने लगे वो। सांड क्या करता चला आ रहा था। अब उन्होंने उधर ही देखा कि एक सांड भी जा रहा था। सांड जो है वो ढांकता हुआ, यानी कि भां भां करता हुआ चला आ रहा था वहाँ से। उसके बाद अगला प्रश्न, हीरा मोती को कहाँ बंद कर दिया गया था? अब कांजी होश में उन हीरा मोती को जब मटर के खेत में थे तो उसका मालिक आया और उनको पकड़ कर ले गया और ले जाकर उनको कांजी होश में। कांजी होश क्या होता है? जहाँ पर आवारा पशुओं को इकट्ठा कर दिया जाता और उनको खाने पीने को भी कुछ नहीं दिया जाता। और कहीं कहीं गाँवों में तो ये भी था कि उस पर ना जुर्माना लगाते थे अगर मालिक छुड़वाने आता था तो, और फिर वो जुर्माना लगा के उसको छोड़ देते थे। हमारे इस इलाके में फाटक भी बोलते थे उसको, आजकल तो नहीं होती। कांजी होश की दीवार गिरते ही कितनी घोड़ियां सरपट भाग निकली। उसमें घोड़ी भी थी, क्योंकि खेतों में सुन्नी घोड़ी चढ़ने जाती थी, वो बांध रखी थी, उसमें तीन घोड़ियां थी और तीनों जैसे ही दीवार खुली वहां से भाग ली। कांजी होश में कौन रह गया था? एक गधा भी था वहां पे, और वो फाटक खुलने के बाद भी नहीं भागा, वहीं की वहीं खड़ा रहा, इसलिए वो गधे का जिक्र किया है जो है ना वहां पे खड़े रह गया था। हीरा मोती कितने दिनों तक कांजी होश में बंधे रहे थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है कितने दिनों तक रहे थे। वो एक सप्ताह तक रहे थे और एक सप्ताह में उनकी हालत बहुत ही दयनीय हो गई थी। उसके बाद अगला प्रश्न है, कांजी होश में हीरा मोती किसने खरीदे? अब एक वहां पर है ना एक दड़ियल आदमी था जिसने बोली लगाई थी और दोनों बैल आपस में बतला रहे थे कि हम हमें कोई ना खरीदे, हम किसी के साथ ना जाए, लेकिन उस दाढ़ी बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले दड़ियल ने उनको खरीद लिया था दोनों को। हीरा मोती उन्मत्त होकर किस की ओर कुलेल करते हुए घर की ओर दौड़े? उन्मत्त मतलब उनमें एक जोश आ गया था, एक उमंग आ गई थी और वो पछाड़े मारते हुए भाग पड़े, घर की ओर दौड़े। तो किसकी हीरा मोती उन्मत्त होकर किसकी तरह कुलेले करते हुए घर की, किसकी तरह है, एक छोटे बछड़े की तरह है, जैसे छोटा बछड़ा होता है वो कुलेल भरता है, इस प्रकार वो बछड़े की तरह कुलेल भरते हुए चल पड़े थे। झूरी ने अपने बैलों को देखते हुए क्या किया? अब उन्होंने अपने बैलों को, झूरी झूरी अपने बैलों से बहुत प्यार करता था, मजबूरी में उसने अपने साले को दिए थे। जैसे ही उसने अपने बैल देखे गुम हो गए थे और फिर मिले तो उसने उनको गले लगा लिया, बहुत प्यार उन पर बरसाया। जाकर थाने में रपट कर दूंगा, यह कथन किसका है? दडियल का है, जिसने दोनों बैलों को खरीदा था। वो कहा कि ये बैल मेरे हैं, नहीं तो मैं रपट लिखा दूंगा। हमारी जान की कोई जान ही नहीं है, यह कथन किसका है? अब हीरा और मोती आपस में दोनों बात कर रहे हैं। हीरा कहता है, जब वो कहता है ना मैं वहाँ रपट लिखा दूंगा, और हीरा और मोती दोनों आपस में बात करते हैं कि हम तो अपने मालिक के साथ रहेंगे, हमारी जान की कोई कीमत नहीं है, तो यह कथन हीरा का है। उसी समय मालकिन ने आकर हीरा मोती को क्या किया? हीरा मोती के माथे चूम लिए उन्होंने, क्योंकि वो उसकी भी समझ में आ गया था हीरा मोती कितने वफादार है अपने मालिक के प्रति। हार का आ, हार कर कौन चला गया? अब जब हार कर जब ये देखा भी बैल अपने मालिक के प्रति समर्पित है और मालिक बैलों के प्रति, तो दडियल जा था वो वहां से चला गया था। पशु बांधने की रस्सी को क्या कहते हैं? पगहिया कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट पर्सन है, हमारे इधर नहीं बोला जाता और यूपी में बोला जाता है, हमारे इधर तो कुछ और बोलते हैं उसको। तो ये क्या कहते हैं उसको? पगिया कहते हैं। ये इसका आंसर है। लावारिस पशु को बंद करने का स्थान क्या होता है? कांजी होश होता है, जहाँ पर लावारिस पशुओं को बंद किया जाता है। यानी कि इधर मैंने आपको पहले भी बताया था क्या कहते हैं हमारी इस साइड में, पहले होता था, फाटक बोलते थे उसको, कांजी होश। उसके बाद है, यह आदमी छुरी चलाएगा, यह कथन किसका है? मोती और हीरा दोनों आपस में बात कर रहे थे। जब वहाँ एक आदमी आया फाट कांजी होश में तो उन्होंने कही कि अब यह छुरी चलाएगा, यह जो है वो मोती का है ए। उसके बाद पैंतीसवां, जो कहीं फिर पकड़ लिए जाए, यह कथन किसका है? गधे का। गधा वहां से भागा नहीं, वो कहते भागो तो गधा इसलिए नहीं भागा, कहता फिर पकड़ लिए तो यहाँ आना पड़ेगा, इसलिए मैं तो यहीं खड़ा रहूंगा, तो सी आएगा इसका उत्तर। उसके बाद दोस्तों ये था हमारा पहला पाठ। अब चलिए हम इसी का आ, हमारी किताब है नाइन्थ की, इसी का गद्य-खंड का दूसरा पाठ है लहासा की ओर। इसके लेखक का नाम है राहुल सांकृत्यायन। अब राहुल सांकृत्यायन जो है वो क्या थे, ये एक बौद्ध भिक्षुक थे और पहले बौद्ध भिक्षुक नहीं थे, खैर ये बाद में इन्होंने बौद्ध भिक्षुक जो है ना वो दीक्षा ली थी। घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे, बौद्ध भिक्षु होने के कारण इधर उधर घूमते रहते थे। इनका जन्म अठारह सौ अठानवे ईस्वी में हुआ था। पदहा आजमगढ़ में है, यूपी में पदहा गांव का नाम है जहाँ पे इनका जन्म हुआ था। इनका मूल नाम केदार पांडे था। दोस्तों ये एक नोट करने वाली बात है, मूल नाम इनका केदार पांडे था। लेकिन 1930 में लंका में गए, बौद्ध धर्म से प्रभावित होकर वहां जाकर इन्होंने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। तो कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि लंका में बौद्ध धर्म की दीक्षा ग्रहण करने वाला कौन सा लेखक है, तो राहुल सांकृत्यायन जी का नाम आता है ये। और फिर इन्होंने अपना नाम जो है वो राहुल सांकृत्यायन रख लिया। इन्होंने लगभग बारह भाषाओं का ज्ञान था, बहुत ही ये जो है वो महापंडित की, इसीलिए इनको महापंडित कहा जाता है। बारह भाषाएं आती थी इनको। और ये घुमक्कड़ प्रवृत्ति के होने के कारण इनके जीवन में जो है मेरी जीवन यात्रा इनका बहुत ही एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है जो छह भागों में विभक्त है। इन्होंने वोल्गा से गंगा, भागो नहीं, दुनिया के बदलो, दिमाग की गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनकी रचना घुमक्कड़ शास्त्र। ये कुछ इनके इस प्रकार के पाठ है। तो देखिए दोस्तों ये तो थी राहुल जी के बारे में बात। अब आइए इनका पाठ की बात करते हैं। हमारा लहासा की ओर है इनके पाठ का नाम, लहासा की ओर। लहासा जो है वो तिब्बत की राजधानी है और उनकी लहासा की यात्रा की थी इन्होंने बौद्ध भिक्षु बनकर ही। उस समय का ये जिक्र है। तिब्बत की यात्रा करते समय इनको किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था, क्योंकि वहाँ पर उस समय जो था बहुत ही अराजकता फैली हुई थी। जिस रास्ते से वेश बदल कर, क्योंकि वहाँ जाना जो है अलाउ नहीं था, नेपाल के रास्ते से गए थे वेश बदल कर, उन्नीस सौ उनतीस और तीस की बात है। और तब ये क्या हुआ था, दुर्गम रास्ते से गए और उस रास्ते से लोगों को अक्सर जो है वो लूट लेते थे लुटेरे, तो उस रास्ते से कम जाते थे क्योंकि ये बौद्ध भिक्षु के रूप में थे, तो इस कारण इनको लूट मार का तो डर नहीं था। लेकिन वहाँ के लोग ज़्यादा ना आदर नहीं करते थे, तो उनको भी भिखमंगे के वेश में होने के कारण उनको भी ये दुख था कि कहीं जो है हमें लूट ना ले या कोई और दिक्कत ना आए। लेकिन इनका गाइडर था, ये एक पूरी टोली थी गई, ये अपनी टोली से बिछड़ गए थे और बाद में किस प्रकार मिले ये सारी इसमें कहानी है। पाँच वर्ष बाद फिर गए ये, और पहले बौद्ध भिक्षु के रूप में इनको बहुत अधिक सम्मान मिला था और बाद में कम मिला। तो इस प्रकार का जिक्र सारा इनकी इस रचना में है। तो देखिए क्या है, तिब्बत की औरतें चाय किसमें कूटती थी। अब वहाँ पर तिब्बत की औरतें जो चाय कूट के बनाती थी तो चौड़ी बोलते थे उसको, जैसे अपने यहाँ कुंडी सी होती है इस प्रकार चौड़ी होती थी जिसमें वो चाय कूट कर बनाती थी। थोड़ल्ला क्या है, थोड़ेला एक स्थान है, थोड़ेला का दर्रा भी है, आपने कभी सुना होगा। एक स्थान का नाम है, जो ऑप्शन दिए उसमें तो स्थान ही आएगा यहाँ पे, एक स्थान का नाम है। लेखक के साथ दूसरा व्यक्ति कौन था? अब लेखक के साथ जो उसका गाइडर था, यानी कि जो उसको बताने वाला था, वो उसका नाम था सुमति। वो क्या था? वो भी एक पंडित की तरह से एक बौद्ध धर्म को मानने वाला ही था और वो गंडे डोरे वगैरह बांटा करता था और उस इलाके में घूमा करता था और वहाँ उसका वो गाइडर था। तिब्बत में सबसे खतरे की जगह कौन सी है? ढांडे जो है जगह है, वहाँ पर ज़्यादा लूटमार होती, कोई कानून नहीं था वहाँ पे और वहाँ आमतौर पर लोग हथियार भी ऐसे ही रख लेते थे। तो वो जगह जो थी वो खतरे की थी। कूची कूची का क्या अर्थ है? कूची कूची का मतलब होता है दया दया। यहाँ पर हमारा जो इसका डी उत्तर आएगा। लेखक समुद्र तल के कितने हजार फीट ऊंचा था? ये इंपॉर्टेंट है। सत्रह अठारह हजार फीट ऊंचाई पे था जो जगह है जहाँ पर हमारा लेखक जा रहा था, सत्रह अठारह हजार फीट। और उसके बाद है भीटे किस आकार का स्थान है? भीटे एक जो ना ऊंचाई के स्थान को भीटे बोलते थे, यानी कि टिल्ले के आकार का, जैसे हम यहाँ पर टिब्बा बोल देते हैं देसी उसमें, तो टिल्ले के आकार का की जगह थी। उसके बाद हमारा आठवां प्रश्न है, बहुत कम बर्फ वाली चोटियां किस दिशा में थी? अब वो सारा क्षेत्र जो है ना बर्फीला था, उसका जो पश्चिमी भाग था, पूर्वी भाग था, बहुत अधिक बर्फ में भरा हुआ, सिर्फ उत्तरी भाग ही ऐसा था जहाँ कम बर्फीली चोटियां होती थी। तो इसका आंसर सी उत्तर। लेखक ने किसकी तरह अपने घोड़े पर घूमता हुआ चला आ रहा था? अब यहाँ पर लेखक की किससे उपमा की है, वो घोड़े पर कैसे घूम रहा था? तो इसका उत्तर जो है हमारा दोनवी वस्तुओं की तरह घूमता हुआ आ रहा था, इसका उत्तर रहेगा हमारा सी। उसके बाद है लेखक जहाँ से गलत रास्ते पर चला गया था वहाँ कितने रास्ते फूट रहे थे? दो रास्ते थे, लेखक को समझ नहीं आ रहा था कि कौन कौन से रास्ते, कौन से रास्ते से मैं जाऊं। तो इस प्रकार वहाँ दो रास्ते होने के कारण लेखक भटक गया था कि मैं कौन से रास्ते से जाऊं। तो ये दो रास्ते थे यहाँ पर, इसका उत्तर दिया आएगा। उसके बाद अगला है गलत रास्ते पर कितने मील तक चला लेखक? लेखक गलत रास्ते पे चला गया था और वहाँ लगभग एक डेढ़ मील चला और उसके बाद उन्हें एहसास हो गया था कि मैं गलत रास्ते पे हूँ। मंगोलों का मुंह कैसा होता है? लाल होता है। मंगोल लाल रंग के होते हैं, बहुत ज़्यादा गोरा रंग होने के कारण ला, लालिमा होती है उनके मुंह पे, तो लाल रंग के होते हैं वो। ए आएगा। सुमति ने कितनी टोकरी कंडे फूक डाले थे? कंडे समझते हो गए आप उपले, तो दो टोकरी कंडे उन्होंने फूक डाले थे। बी उत्तर है इसका। सुमति ने कितनी बार चाय को गर्म किया था? यानी कि वहां पर ठंड में चाय बिना तो काम नहीं चलता, तो सुमति ने चाय को तीन बार गर्म किया था। इसका उत्तर तीन आएगा। आप एक बार एनसीईआरटी का पाठ पढ़ोगे उसमें से को अगर टाइम निकाल सको तो आपको ये सारी चीज़ें पता लग जाएगी। किस स्थान पर वे एक अच्छी तरह अच्छी जगह ठहरे थे? एक स्थान था जहाँ पर उन वह ठहरे थे और उनकी बड़ी आवभगत हुई थी। पांचवा प्रश्न हमारा, लंकोर वह स्थान था जहाँ पे उनकी बौद्ध भिक्षु समझकर लोगों ने बहुत आवभगत की थी। थुप्पा क्या है? यानी कि थुप्पा किसका नाम है? वहाँ का एक खाद्य पदार्थ है जो बहुत गर्म गर्म होता है और वहाँ के लोग स्पेशल उसको बनाते हैं, तो थुप्पा एक खाद्य सामग्री है। उसके बाद है अगला हमारा प्रश्न, लेखक पहाड़ों से घिरे किस मैदान में पहुंचा था?
तिंगड़ी जो स्थान था वहाँ वो चारों ओर पहाड़ों से घिरा हुआ था, जहाँ पर लेखक पहुँचा था। लेखक ने सुमति को आदमी मिलने का बहाना बनाकर किस विहार की ओर चलने के लिए कहा? अब जो लेखक था हमारा, उसने कहा कि आदमी से मिलने जाना है तो वो सेकर सेकर है इसका, ये आएगा इसका हमारा उत्तर। उसके बाद अगला है हमारा सेकर विहार में कंजूर की कितनी हस्तलिखी पोथियाँ थी, यानी कि वहाँ पर जो महात्मा बुद्ध की हस्तलिखित पोथियाँ थी कंजूर में रखी हुई थी, वो 103, ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है, 103 हस्तलिखित पोथियाँ थी, यानी कि हाथ से लिखी हुई। शेखर विहार में रखी हुई हस्तलिखित पोथियों में प्रत्येक का वजन कितने कितने शेर था। शेर तो समझते हो दोस्तों, किलो से थोड़ा सा कम होता, पुराना जो है वो तोल शेर का होता था, तो वो लगभग लगभग लेखक ने यहाँ की बात की है कितने कितने शेर था, पंद्रह पंद्रह शेर की थी वो, यानी कि बहुत बड़ी बड़ी पोथियाँ थी। तिब्बत की महिलाएं किस बर्तन में चाय देती थी? खोटी, यानी कि एक छोटा हंडी, एक बर्तन होता था जो ऊपर से थोड़ा सा बंद और नीचे से थोड़ा सा खुला, उसमें बर्तन में जो है वो खोटी बोलते थे उसको, उसमें चाय देती थी। उसके बाद क्या पीकर बहुत कम लोग होश हवास दुरुस्त रखते थे। छड़ जो होती थी जिसमें बहुत सारी चीज़ें मिलाकर एक काढ़े टाइप से उबाला जाता था, उसके बाद जो है लोग होशो हवास दुरुस्त नहीं, यानी कि चकरा जाता था सिर, तो इस प्रकार वो छड़ होती थी। सामान होने वाले को क्या कहते हैं? सामान ढोने वाले को क्या कहते थे? भरिया कहते थे सामान ढोने वाले को, भरिया। किस भिक्षुक ने विदाई लेकर लेखक चल पड़ा था? नम से भिक्षु था जहाँ से उन वो मिले थे और उससे विदाई लेकर वो चल पड़े थे। लेखक मेरा कसूर नहीं है मित्र, यह कथन किसका है? लेखक का है। जब उसका मित्र चला गया था तो उसने उनसे बातचीत की और तब ये बात उनकी हुई थी कि मेरा कसूर नहीं है। ये कथन किसका है? लेखक का है। उसके बाद अगला है हमारा पाठ उपभोक्ता संस्कृति। दोस्तों तीसरा पाठ है, श्यामाचरण दुबे जो है वो इसके लेखक है। श्यामाचरण दुबे का भी हिंदी साहित्य में विशेष योगदान रहा है, बहुत कुछ लिखा उन्होंने। उपभोक्ता संस्कृति के बारे में अगर हम बात करें तो ये आज का समाज जो है किस प्रकार वो उपभोगी बना हुआ है, उसके उससे पहले हम श्यामाचरण दुबे के बारे में थोड़ी सी बात कर लें। इनका जन्म 1922 में एमपी में हुआ था, बुंदेलखंड क्षेत्र में। नागपुर विश्वविद्यालय से इन्होंने मानव विज्ञान में पीएचडी की उपाधि की, इसलिए इनको डॉक्टर श्यामाचरण दुबे भी कहा जाता है। विभिन्न जो ना विश्वविद्यालयों में इन्होंने अध्यापन का कार्य किया और उन्नीस सौ छियानवे में इनका निधन हो गया था। बाईस में इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ छियानवे में इनका निधन हुआ था। हिंदी में इन्होंने भी लिखा है खूब सारा, लेकिन इनका सारे जो चीज़ें हमारी संस्कृति और सभ्यता के इर्द गिर्द घूमती हैं इनकी रचनाएं, मानव और संस्कृति, परंपरा और इतिहास, बौद्ध संस्कृति तथा शिक्षा, समाज और भविष्य, भारतीय ग्राम, संक्रमण की का कीड़ा और विकास का समाज शास्त्र, समय और संस्कृति। यानी कि पहले भी मैंने आपको बताया, संस्कृति और सभ्यता के इर्द गिर्द इनकी सारी रचनाएँ। इनकी साहित्यिक अगर बातें करें हम तो यहाँ पर जो उपभोक्तावादी संस्कृति आज के जीवन की समस्याओं को उजागर करने वाला एक निबंध है। यह बाजार की गिरफ्त में आ रहे लोगों और समाज की वास्तविकता का वर्णन कर रहा है। नई परिस्थितियों में जाने अनजाने में हमारा चरित्र बदल रहा है। हम अपनी मूल भावनाओं को, अपनी संस्कृति को छोड़कर सिर्फ उपभोक्तावादी हो गए हैं। वस्त्रों की दुनिया, श्रृंगार की दुनिया, पांच तारा होटल और प्रतिष्ठित अंधी दौड़ में भागते लोगों की दुनिया, विज्ञापन की दुनिया, स्वार्थ परमार्थ पर भारी पड़ रहा है। और इस प्रकार लोग जो है आज भोग के कारण ही ये भोग की प्रवृत्ति लोगों की आसमान को छू रही है। उपभोक्ता संस्कृति ने हमारी नींव को हिलाकर रख दिया है। यह चिंता और चुनौती का विषय है। इसी संबंध में लेखक हमारा बात कर रहा है। तो देखिए, उपभोक्ता संस्कृति का थोड़ा सा परिचय मैंने आपको दे दिया है। अब आइए हम देखते हैं उपभोक्ता संस्कृति से संबंधित हमारे प्रश्न। पहला प्रश्न है, उपभोक्ता संस्कृ उपभोक्ता की संस्कृति पाठ के लेखक कौन है, ये तो बताने की आवश्यकता नहीं है। श्यामाचरण दुबे की बात की है हमने, या डॉक्टर श्यामाचरण दुबे तो बात एक ही है। श्यामाचरण दुबे का जन्म किस सन में हुआ था, ये भी मैंने अभी अभी बताया है आपको, 1922 में हुआ था। श्यामाचरण दुबे का जन्म किस प्रदेश में हुआ था, मध्य प्रदेश में हुआ था। अगर यह आ जाता है किस खंड में हुआ था, तो बुंदेलखंड में हुआ था। तो ये हमारा मध्य प्रदेश यानी कि एमपी। श्यामाचरण दुबे ने किस विश्वविद्यालय से पीएचडी की थी, इन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से पीएचडी की थी। उसके बाद श्यामाचरण दुबे ने किस विषय में पीएचडी की थी, मानव विज्ञान में इन्होंने जो है वो पीएचडी की थी। यानी कि देखिए, थे तो ये साइंस के स्टूडेंट, लेकिन वहाँ उसके बाद हिंदी की तरफ इनका रुझान रहा और हिंदी में लिखा उन्होंने। श्यामाचरण दुबे का देहांत उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। ये तो हमारे लेखक से संबंधित कुछ प्रश्न थे। अब आइए हमारे पाठ से संबंधित कुछ प्रश्न। इनमें से कौन सी पुस्तक श्यामाचरण दुबे रचित नहीं है? कुछ पुस्तकों के नाम है। संस्कृति के चार अध्याय जो है वो रामधारी सिंह दिनकर की है, इनकी नहीं है। तो संस्कृति के चार अध्याय ए इसका जो है उत्तर आएगा। लेखक के अनुसार अब सुख किसके भोग में मिलता है? उपभोग में, यानी कि सारे लोग जो है उपभोग की ओर दौड़ रहे हैं और उसी में सुख मिलता है उनको। अगला प्रश्न हमारा, किन की भीड़ चमत्कृत कर देने वाली होती है? सौंदर्य प्रसाधन होते हैं जिसके पीछे खास तौर पर हमारी स्त्री जाति जो है, या आजकल तो पुरुष भी किसी से पीछे नहीं है, वो उनके पीछे भागते हैं। तो सौंदर्य प्रसाधनों के ऐड और उनकी खरीदारी सबसे ज़्यादा होती है। संभ्रांत महिलाओं की ड्रेसिंग टेबल पर कितने हजार की सौंदर्य सामग्री का होना मामूली बात है? संभ्रांत मतलब संपन्न महिलाएं। तो तीस हजार लेखक ने यहाँ पर बताया है कि तीस हजार की सामग्री उनके ड्रेसिंग टेबल पर मिलना मामूली बात है, इतनी तो आराम से मिल जाती है। लेखक कहाँ से परफ्यूम मंगाने के लिए कह रहा है? अब उपभोक्ता लेखक अपने मित्र से बात कर रहा है और वो पेरिस से परफ्यूम मंगाने की बात कर रहा है। अब देखिए लोगों के पास जो है वो पैसा भी है और वो उपभोग की तरफ किस प्रकार दौड़ रहे हैं। भारत में किस संस्कृति के तत्व पहले भी रहे हैं? सामंती संस्कृति के, यानी कि सामंतवादी प्रथा हमारे यहाँ रही, सामंती संस्कृति रही, लोग जो है उसका अनुसरण करते रहे। और एक और चीज़ है हमारे यहाँ, जो हमारा मध्यम वर्गीय परिवार जो होते हैं वो निम्न वर्ग तो अपने हिसाब से जी लेता है, लेकिन मध्यम वर्ग जो है हमेशा हमेशा उस सामंती मनोवृत्ति का अनुसरण करने में लगा रहता है। उसी का जिक्र हमारे लेखक ने यहाँ किया है। हमारी परंपराओं का क्या हुआ है? हमारी परंपराएं क्षीण हो गई है, यानी कि उनका अवमूल्यन हो रहा है, वो धीरे धीरे अपने स्थान से नीचे गिरती जा रही है। हमारी आस्थाओं का क्या हुआ? क्षरण हो गया, यानी कि वो धीरे धीरे क्षीण होने लगी। हम पश्चिम के कैसे उपनिवेश बन गए? अब ये सारी चीज़ें जो थी वो पश्चिम में थी और जैसे अंग्रेज आए वो यहाँ छोड़ गए और अब भी हम उन्हीं को भोग रहे हैं। तो पश्चिम के उपनिवेश, हम सांस्कृतिक उपनिवेशक बन गए पश्चिम के, यानी कि हम उनकी संस्कृति को अपनाने लगे। हम आधुनिकता के कैसे प्रतिमान अपना रहे हैं? हम आधुनिकता के झूठे प्रतिमान अपना रहे हैं, यानी कि हम उस झूठ का सहारा ले रहे हैं। उसके बाद हम कितनी अंधी प्रतिस्पर्धा में दौड़ रहे हैं, प्रतिष्ठा कितनी, किसकी अंधी प्रतिस्पर्धा में, प्रतिष्ठा की अंधी। मैंने आपको पहले भी कहा, जो निम्न वर्ग है वो तो चलो ठीक है जी रहा है, जो मध्यम वर्ग है वो एक झूठी प्रतिष्ठा बना रहा है और उसी की दौड़ में वो लगा हुआ है और उसके पीछे भागने के लिए वो कुछ भी करने को तैयार है। सम्मोहन और वशीकरण की शक्ति किसमें है? विज्ञापन में बहुत बड़ी शक्ति है। आपने देखा होगा जब टीवी पे ऐड आती है तो चाहे उसमें कोई भी चीज़ ना हो, लेकिन हम एक बार तो सोचते हैं चलो इसको इस्तेमाल करके देखते हैं, एक ऐसा होता है, तो उसका बहुत अधिक महत्व हमारे जीवन में हो गया। हमारी संस्कृति अस्मिता का क्या हो रहा है? हमारी सांस्कृतिक अस्मिता, अस्मिता मतलब इज्जत, उसका पतन हो रहा है, यानी कि वो गिर रही है। उपभोक्ता संस्कृति हमारी की नींव को हिला रही है, हमारे सामाजिक नींव को हिला रही है, यानी कि समाज को खोखला कर रही है। लोग सिर्फ, चलिए दोस्तों अगला हमारा पाठ है चौथा पाठ, सांवले सपनों की याद, और इसके लेख, इनके लेखक है जाबिर हुसैन। ये पाठ एक संस्मरण है, जाबिर हुसैन जी ने लिखा है। अपने मित्र, इनके मित्र थे एक प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी थे सलीम अली, सलीम अली, उनकी मृत्यु पर लिखा था। लेकिन इससे पहले कि हम पाठ की बात करें, सांवले सपने की याद, इनके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं जाबिर हुसैन जी के बारे में। जाबिर हुसैन जी हिंदी के अलावा उर्दू और अंग्रेजी के भी बहुत अच्छे विशेषज्ञ थे। इन पर इनका जन्म बिहार राज्य में हुआ था, नालंदा के नौनही राजगीर नामक गांव में हुआ था 1945 में। और 1977 में मुंगेर से बिहार में से विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए तथा बाद में मंत्री बने और उन्नीस सौ पचानवे में बिहार विधानसभा के सभापति भी बने ये। और इस प्रकार जो है इनका जीवन रहा। रचनाएं जो है जो आगे हैं, डोला बीबी का मजार, अतीत का चेहरा, लोगों लोगा एक नदी रेत भरी, इस प्रकार इनकी कुछ डायरियाँ इनकी बहुत चर्चित है। डायरियाँ लिखी इन्होंने बहुत, उनको बहुत प्रशंसा भी मिली है इनकी डायरियों को। तो ये जो एक पक्षी विज्ञानी सलीम अली साहब के बारे में संस्मरण है इनका, ये उनकी मृत्यु के तुरंत बाद लिखा था, जो डायरी शैली में लिखा गया है। मैंने पहले भी बताया आपको, डायरियाँ बहुत इनकी प्रसिद्ध है। तो देखिए, आइए थोड़े से इसके प्रश्नों पर नज़र डाल ले और उसके साथ साथ मैं थोड़ी पाठ पर भी नज़र डालती रहूँगी साथ साथ। सलीम अली कौन से विज्ञानी थे? पक्षी विज्ञानी थे। मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले ही बात की थी कि उनकी मृत्यु के तुरंत बाद इन्होंने लिखा, पक्षी विज्ञानी थे, वो पक्षियों के बारे में वो सारी जानकारी जुटाते थे और लिखते थे। तो उनके पक्षी प्रेम पर ही ये पाठ है पूरा। श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन भी है कि किस प्रकार श्री कृष्ण पक्षियों से प्रेम करते थे। उनका व्यक्तित्व जो है वो बहुत ही आकर्षण था और सलीम दुबले पतले थे, कैंसर से उनकी मृत्यु हुई थी और उनकी पत्नी का नाम तहमीना था। सलीम अली की आत्मकथा फॉल ऑफ ए स्पैरो है। सलीम अली की आत्मकथा का नाम फिर से सुन लीजिए, फॉल ऑफ ए स्पैरो। पक्षी विज्ञानी बनने का रहस्य है कि बचपन में उनकी जो है एयरगन से नीलकंठ की मृत्यु, नीलकंठ की गुरैया, नीलकंठ पक्षी है, उसकी मृत्यु हो गई थी और तभी से उनका पक्षियों के प्रति लगाव हो गया था। ये सलीम अली अली जी के बारे में लिखा हमारे लेखक ने, पाठ कुछ इस तरह का है। तो आइए देखिए इसके आगे प्रश्न। आबशार क्या होता है? आबशार जो है वो फारसी का शब्द है। आबशार का मतलब होता है झरना। ए उसके बाद है अगला हमारा, कृष्ण की बांसुरी के जादू से कौन खाली नहीं होता। यदि कृष्ण जी के बारे में तो हमने बहुत कुछ सुन रखा है, पक्षी प्रेम में उनका पशु प्रेम कितना था, तो वृंदावन जो है उनसे लेखक ने लिखा है कि वृंदावन खाली नहीं होता। सालिम अली की मौत का कारण कौन सी बीमारी थी? कैंसर के कारण उनकी मृत्यु हो गई थी। सालिम अली की आंखों पर क्या चढ़ा रहता था? हमेशा उनकी आंखों पर दूरबीन चढ़ी रहती थी, जिससे वो पक्षियों का अध्ययन करते रहते थे। सालिम अली क्या वाचर थे? यानी कि वर्ड वाचर मतलब पढ़ने वाला, वो वर्ड वाचर थे, यानी कि वर्ड को, सॉरी वोचर मतलब देखने वाला, वो वर्ड वोचर थे, यानी कि पक्षियों को देखते रहते थे। उसके बाद है सालिम अली की पत्नी का क्या नाम था? तहमीना, उनकी पत्नी का नाम था तहमीना, ए है इसका। उसके बाद आठवां है हमारा, सालिम अली केरल के किस वैली को रेगिस्तान हवा से बचाना चाहते थे? ये इंपॉर्टेंट है, साइलेंट वैली को वो रेगिस्तान की हवा से बचाना चाहते थे। सालिम अली किस प्रधानमंत्री से मिले थे? वो चौधरी चरण सिंह से मिले थे। चौधरी चरण सिंह हमारे प्रधानमंत्री रहे हैं। सालिम अली की आत्मकथा का क्या नाम है? ये मैंने आपको पहले भी बताया था, फॉल ऑफ ए स्पैरो। या आप याद रख सकते हो किसी भी चीज़ से जोड़ के फॉल ऑफ ए स्पैरो, सी इसका उत्तर है। लेखक को अंग्रेजी के किस साहित्यकार की याद आ गई? डी एच लॉरेंस, जो डी एच लॉरेंस थे वो भी पक्षी प्रेमी थे, उनकी याद आ गई। उसके बाद डी एच लॉरेंस की पत्नी का क्या नाम था? फ्रीडा था। डी एच लॉरेंस की पत्नी का नाम फ्रीडा था। जटिल प्राणियों के लिए सलीम अली में हमेशा क्या बने रहते थे? पहेली बने रहते थे जटिल प्राणियों के लिए, क्योंकि जटिल प्राणियों सलीम अली उनके बारे में अध्ययन करते थे, उनके लिए वो पहेली बने रहते थे। सलीम अली के बचपन से गुरैया को किसने घायल किया था? एयरगन से उनकी ने गुरैया को घायल कर दिया था, इसी के कारण वो पक्षी प्रेमी बने थे। सलीम अली कैसी जिंदगी के प्रतिरूप थे? वो सहज यानी कि एक सिंपल जीवन जीना चाहते थे, सहज जिंदगी। फ्रीडा के अनुसार उनके पति के बारे में उससे अधिक कौन जानता है? गुरैया, यानी कि जो इनके पति थे वो भी पक्षी प्रेमी थे और वो कहती है कि गोरैया उसके बारे में मेरे से ज़्यादा जानती है। सलीम अली का जन्म कब और कहाँ, कब हुआ था? बारह नवंबर उन्नीस, अठारह सौ छियानवे में हुआ था। ये हमने शुरुआत में भी पढ़ा था, बारह नवंबर उन्नीस सौ सॉरी, अठारह सौ छियानवे। सलीम अली की मृत्यु कब हुई थी? किससे हुई थी? तो कैंसर से हुई थी। कब हुई थी? तो बीस जून उन्नीस सौ सतासी को इनकी मृत्यु हुई थी। उसके बाद अगला देखिए हमारा नौवां प्रश्न है, सती कितने वर्ष का समय होता है? सदी, सती कितने, एक सौ वर्ष के समय को जो है वो क्या कहते हैं? सती कहते हैं। वादी किसे कहते हैं? वादी घाटी को कहते हैं। वादियों में कई बार आपने सुना भी होगा ऐसे, तो घाटी को कहते हैं वादी। मुझे नहीं लगता कि कोई इस सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। लेखक ने यह शब्द किसके लिए कहे थे? लेखक सलीम अली ने यह शब्द कहे थे और किसके लिए कहे थे? पक्षियों के लिए कहे थे उन्होंने। लेखक ने कैसी उबड़ खाबड़ जमीन पर जन्मे मिथक का नाम सलीम अली कहा है? एहसास की, यानी कि वो एहसास करते थे, उन चीज़ों को वो महसूस करते थे। उसके बाद अगला है हमारा तेईसवां प्रश्न, कृष्ण ने कहाँ रासलीला रचाई थी? ये तो आप सबको पता ही है कहाँ रचाई थी, वृंदावन में। कृष्ण क्या बजाते थे? कृष्ण जी बांसुरी बजाते थे। सलीम अली की काया कैसी थी? बहुत ही कमजोर या दुबले पतले थे। यहाँ ऑप्शन हमारा कमजोर है तो कमजोर करेंगे हम, दुबला पतला होता तो वो करते। तो इस प्रकार हमारा यह पाठ जो है सलीम अली, इसके कुछ प्रश्न और देखते हैं हम, बाद में देखेंगे, जितने हो गए हैं उतने देख लीजिए, थोड़े पाठ पे नजर डालिए। उसके बाद हमारा अगला पाठ है बहुत ही चपला देवी का, हमारी आधुनिक लेखिका है चपला देवी, उनका पाठ है नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया था। ये वही नाना साहब हैं हमारे अठारह सौ सत्तावन के जो संग्राम के नायक थे, उन्हीं नाना साहब की बात है। उनकी पुत्री के बारे में इन्होंने लिखा, नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया था। चपला देवी आधुनिक लेखिका है। इससे पहले कि हम आगे बढ़े थोड़ा चपला देवी के बारे में पढ़ लेते हैं। द्विवेदी युगीन लेखिका रही है ये। जीवन प्रमाण इनका ज़्यादा तो नहीं मिलता, फिर भी इनके बारे में जो है यही है कि ये द्विवेदी समय में इन्होंने लिखा था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोही नेता धुंधुपत नाना साहब के ने देश आज़ादी में अपना सर्वस्व लगा दिया था। ये पाठ में इन्होंने इसमें बताया है, इन्होंने मैना वाले पाठ में। उनकी देवी मैना बिठूर में अपने पिता के घर को देखने गई थी और अंग्रेजों ने, जब अंग्रेजों को ये पता चला कि वो वहाँ है तो निरपराध को वहाँ जीवित जला दिया था उन्होंने। वहाँ से पकड़ कर लाए, जेल में कैद किया और वहाँ उसको जीवित जला दिया था। इसी का कुछ वर्णन इसमें है। लंदन के सुप्रसिद्ध समाचार पत्र टाइम्स में छह सितंबर उन्नीस सौ सत्तावन की एक लेख छपा था कि नाना साहब के पकड़ने की बात कही गई थी उन्होंने। उसके बाद मैना सितंबर मास यानी कि अठारह सौ को आधी रात को, ये उन्नीस सौ सत्तावन पहले गलती से बोल दिया मैंने, अठारह सौ सत्तावन है, अठारह सौ सत्तावन को आधी रात को चांदनी रात में अपने जो है श्वेत वस्त्र पहने हुए नाना साहब के महल के मलबे के ढेर पर बैठी रो रही थी। उसी समय जो है वो अटरन वहाँ पर आ गया, अटरम जनरल अटरम था, आ गया और उसने उसे वहाँ पहचान लिया कि ये तो नाना साहब की पुत्री है। उस समय के महाराष्ट्रीय इतिहासकार महादेव चिट चिटनविस के अनुसार बाखर नामक समाचार पत्र में छपा था कि मैना को कानपुर किले में कैद कर दिया गया था और किले में उसे जला दिया गया था, जिंदा जला गया था। सबने उसे देवी समझकर प्रणाम किया था, लेकिन उसको बचाने के लिए कोई नहीं आया था। हम नाना साहब को तो जानते हैं, लेकिन उसकी पुत्री मैना के को, को बहुत कम जानते हैं। तो यहाँ चपला देवी ने उन्हीं की पुत्री मैना के बारे में यहाँ जिक्र किया था कि किस प्रकार उनको अंग्रेजों ने जला दिया था किले में कैद करके। तो देखिए आइए अब इसके भी कुछ प्रश्न कर लेते हैं हम। पहला प्रश्न हमारा, नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया था नामक लेखक के रचयिता का नाम, ये तो हमें पता ही है, अभी अभी पढ़ा हमने, चपला देवी है। उसके बाद धुंधुपत नाम, नाना साहब की पुत्री का नाम क्या था? मैना था उनकी पुत्री का नाम। नाना साहब के विद्रोही विद्रोही किस स्वतंत्रता संग्राम से के नेता थे? तो ये तो हम जानते ही, जो हमारा पहला स्वतंत्रता संग्राम था अठारह सौ सत्तावन, उसके नेता थे। उसके बाद अगला है हमारा प्रश्न, देवी मैना किस महल में रहती थी? बिठूर के महल में रहती थी वो, अपने पिता के महल में। उसके बाद कहाँ भीषण हत्याकांड के बाद अंग्रेज सेना बिठूर पहुंची थी? कानपुर में भीषण हत्याकांड हो गया था और उसके बाद वो ढूंढती हुई उनको बिठूर पहुंची थी और वहां उनको जब पता लगा कि वो उसकी पुत्री है तो उसके साथ ऐसे अत्याचार किए उन्होंने। अंग्रेजों ने नाना साहब के किले को किससे उड़ाने का निर्णय किया था? उन्होंने ये निर्णय किया था कि हम इस किले को तोपों से उड़ा दें। बालिका ने किस भाषा में सेनापति को उत्तर दिया था? अंग्रेजी भाषा में। पढ़ी लिखी थी मैना, अंग्रेजी भाषा में उसने उत्तर दिया। सेनापति का नाम क्या था? जनरल हे था सेनापति का नाम। जनरल की बेटी का नाम क्या था? जनरल जब उसकी बात सुनता तो अपनी बेटी के बारे में भी बात करता है, तो मेरी उसका बेटी का नाम था मैरी। उसके बाद अगला है हमारा प्रश्न, अंग्रेजी सेना का प्रधान सेनापति कौन था? ये पीछे बात हुई थी, जनरल अटरम था जिसने आदेश दिया था मैनी को, उसका मैना को बंदी बनाकर किले में बंदी बना लिया जाए और बाद में आग भी उसी ने लगवाई थी जनरल अटरम ने। उस किस गवर्नर जनरल को तार देने का सुझाव दिया गया था? अब उसको बंदी बना के था कि उनको तार दे दिया जाए, तो लॉर्ड केनिन जो था उस समय भारत का वायसराय था, तो लॉर्ड केनिन को तार देने की बात कही गई थी। ए इसका उत्तर। नाना का महल कितनी देर में मिट्टी में मिल गया था, यानी कि जल गया था? लगभग एक घंटा लगा था और एक घंटे में वो सारा मिट्टी में मिल गया था। उसके बाद अगला है, आधी रात के समय मैना महल के अवशेष पर बैठकर अवशेष पर बैठकर रो रही थी, कब, यानी कि किस समय की बात है? सितंबर अठारह सौ सत्तावन की बात है ये। उसके बाद है अगला हमारा, मैना के जलने का समाचार किस महाराष्ट्रीय वेता ने दिया था। ये पीछे पढ़े थे और महादेव रानाडे जो थे, उन्होंने उनके जलने का समाचार दिया था मराठी अखबार में। उस समाचार पत्र का नाम लिखिए जिसमें मैना के जलने का समाचार छपा, बाखर, उस समाचार पत्र का नाम था बाखर। उसके बाद है अगला हमारा, नाना साहब महल छोड़ते समय किसे अपने साथ लेकर नहीं गए थे? वो अपनी पुत्री, उनकी पुत्री वहीं रह गई थी जब वो महल उन्होंने छोड़ा था और सेना का नेतृत्व करते हुए जब वो वहाँ से भागे थे तो उनकी पुत्री वहीं रह गई थी, अपनी पुत्री को वो अपने साथ नहीं ले जा पाए थे। मकान कौन सा पदार्थ है? मकान एक जड़ पदार्थ है। अगर इस, इस, इस प्रकार की ये जो ऑप्शन दिए इनमें देखे तो। मैना के पास मेरी की कौन सी निशानी थी? मेरा जो थी, मैना जो थी वो मेरी उसकी सहेली थी, उसके साथ बात करती थी, वो पढ़ते थे, तब उसकी चिट्ठी एक उसके पास थी उसकी निशानी के तौर पे। मैना को महल की रक्षा करने का आश्वासन किसने दिया था? सेनापति टॉमस हे ने उसकी महल की रक्षा, क्योंकि उनकी बेटी उसकी मित्र थी तो इसलिए थोड़ी सहानुभूति थी, तो टॉमस हे ने कहा था कि मैं तुम्हारे महल की रक्षा करूंगा। उस समय की भारत सरकार नाना साहब को पकड़ नहीं सकी थी। यह समाचार किस समाचार पत्र में छपा था? लंदन का टाइम्स समाचार पत्र था जिसमें यह छपा था। इसका ऑप्शन डी है। इंग्लैंड के पार्लियामेंट में किस हाउस में सेनापति टाइम्स हे की रिपोर्ट का मजाक उड़ाया गया था? हाउस ऑफ लॉर्ड, क्योंकि उन्होंने जो थी उसके फेवर में रिपोर्ट दी थी और उसका मजाक उड़ाया था हाउस ऑफ लॉर्ड में। उसके बाद है मैना को क्या सजा सुनाई गई थी? मैना को फांसी की सजा सुनाई गई थी और ये किस उसमें कि वो उन्होंने अंग्रेजों को जवाब दिया था और वो नाना की पुत्री थी। मैना की अंतिम इच्छा क्या थी? वह महल की राख पर जी भर के रोना चाहती थी, उसकी अंतिम इच्छा यह थी, महल की राख पर जी भर के रोए। आपके विरुद्ध किसने शस्त्र उठाए थे? वे दोषी है, यह कथन किसका है? बालिका का है। जब उसको दोषी मान लिया जाता तो बालिका उनसे प्रश्न पूछती है अंग्रेजों से। सैनिक दल में कहाँ तोपें लगाई गई थी? बिठूर में तोपें लगाई गई थी और वो लगाई गई थी नाना साहब के महल को उड़वाने के लिए। तो इस प्रकार ये हमारा था, नाना साहब की पुत्री मैना को भस्म कर दिया गया था। ये चपला देवी का पाठ था जिसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने यहाँ पे लिए थे। अब छठा जो पाठ है हमारा वो है हमारा प्रेमचंद के फटे जूते और इसके लेखक है हरिशंकर परसाई। यदि हम हरिशंकर की बात करें, प्रेमचंद की फटे जूतों की बाद में करेंगे। हरिशंकर जी जो है उन्होंने मजाकिया और हास्य व्यंग पर ज़्यादा लिखा है, तो ये भी कुछ इसी प्रकार का है। इसको बहुत गंभीर बात को उन्होंने हंसी हंसी में लिखा है। प्रेमचंद की जी के व्यक्तित्व के बारे में बताया हरिशंकर परसाई जी ने। हरिशंकर परसाई जी की रचनाएं यदि हम ले तो इनके जन्म और रचनाओं के बारे में बात करें तो इनका जो है जन्म हुआ था 22 अगस्त 1922 को मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था हरिशंकर परसाई जी का। और होशंगाबाद के जमानी नामक गाँव में हुआ था। वसुधा नामक पत्रिका के संपादक भी रहे, ध्यान देना, वसुधा पत्रिका थी, बहुत ही फ़ेमस पत्रिका थी, जिसका संपादन भी किया इन्होंने। और विकलांग श्रद्धा का दौर पर इन्हें साहित्यिक अकादमी, इनकी रचना है विकलांग श्रद्धा का दौर, उस पर इन्होंने, इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है और उन्नीस सौ पचानवे में इनका निधन हो गया था। इन्होंने व्यंग्यात्मक चुटकिली रचनाएँ हैं इनकी काफ़ी सारी रचनाएँ में कुछ प्रमुख रचनाओं के नाम हैं, हँसते हैं, रोते हैं, जैसे उनके दिन फिरे कहानियाँ हैं इनकी, उपन्यास है इनका रानी नागफणी की कहानी और तट की खोज, दोनों ही महत्वपूर्ण उपन्यास है, इनको आप अच्छे से याद करोगे। व्यंग्य प्रधान संग्रह है इनके वैष्णव की फिसलन, जिसमें व्यंग्य रचनाएँ हैं, तिरछी रेखाएँ, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनके व्यंग्यात्मक लेख। तो इस प्रकार इनकी कुछ रचनाएँ हैं और कुछ निबंध भी लिखे इन्होंने, जिनमें पगडंडियों का जमाना और सदाचार का तावीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शिकायत मुझे भी है, बेईमानी की प्रांत और भूत के पाँव पीछे और तब की बात और भी, ये इस प्रकार जो है इनके तब की बात और थी। इस प्रकार कुछ इनके निबंध संग्रह है, तो अलग अलग रचनाएँ इन्होंने, लेकिन ये एक व्यंग्य लेखन के लिए प्रसिद्ध थे। और ये पाठ भी जो हमारा प्रेमचंद के फटे जूते जो है, ये भी उनके प्रेमचंद की सादगी पर है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें चुटक चुटकी सी लेके लिखी है यहाँ पर हमारे लेखक ने। आज के समाज में फैले दिखावे की प्रकृति पर उन्होंने कटाक्ष किया है कि जिस प्रकार आज सारी दुनिया दिखावे में लगी हुई है, प्रेमचंद जी इतने महत्वपूर्ण व्यक्तित्व के धनी होकर भी उनमें बिल्कुल दिखावा नहीं था। उनकी एक फ़ोटो देखता हमारा लेखक और फोटो में वो सिर पर मोटे कपड़े की टोपी ओढ़े, कुर्ता है, धोती है और प्रेमचंद अपनी पत्नी के साथ फोटो खिंचवाई थी और लेकिन जूता जो है वो नीचे से फटा हुआ, उसमें से अंगूठा दिख रहा है। उसी को देख के, उसी से प्रभावित होकर लेखक ने लेख लिखा। लेखक प्रेमचंद के फटे हुए जूते देखकर चिंतित होते हैं, किंतु तरह तरह के विचारों के बाद वो जो है रोना चाहते हैं, किंतु रोना रोते नहीं। प्रेमचंद की व्यंग मुस्कान देखकर फिर रुक जाते हैं और लेखक सोचते हैं कि आजकल तो लोग फोटो के लिए सब कुछ बदल देते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं, और तो और इत्र लगाकर फोटो खिंचवाते हैं जिसमें पता है भाई फोटो में खुशबू नहीं आएगी, फिर भी सोचते हैं कि फोटो में शायद खुशबू आ जाए। तो इस प्रकार बिल्कुल अपना पहनावा ओढ़ावा बदल बुदल के कैसे फोटो खिंचवाते हैं, ये सारी हमारे लेखक ने लिखी है कि प्रेमचंद इतने बड़े व्यक्तित्व के धनी होकर भी बड़े सादगी से जीवन व्यतीत करते थे। तो देखिए, आइए हमारे प्रश्नों की बात करते हैं। हम प्रेमचंद के फटे जूते निबंध हमारा, इसमें क्या है, लेखक ने एक व्यंग्यात्मक लेख है और कुछ मुख्य मुख्य प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट भी है ये पाठ हमारे लिए। प्रेमचंद के फटे जूते जूते नामक निबंध किसके द्वारा लिखा गया है? हरिशंकर परसाई, इनका तो अभी भी जिक्र कर लिया हमने। प्रेमचंद किसके साथ फोटो खिंचवा रहे हैं? उनकी पत्नी उनके पास खड़ी है, उसके साथ फोटो खिंचवा रहे हैं। प्रेमचंद के चेहरे पर कैसी मूछें हैं? ये जब पूरी फोटो का अवलोकन कर रहा है हमारा लेखक तो मूछों की भी बात कर रहा है। उनके चेहरे पर आप आम फोटो में भी उनकी फोटो देखते होंगे, जो हमारी किताबों में भी है, उनकी घनी मूछें थी, तो घनी मूछें हैं उसमें भी। प्रेमचंद के पाँव में कित किसके बने जूते थे? कैनवास के बने हुए जूते थे उनके पाँव में, चमड़े के नहीं है, कैनवास के है। उसके बाद प्रेमचंद किस जूते से में बड़ा छेद था? अब प्रेमचंद की जब फोटो देखते देखते लेखक की नज़र जब उनके जूते पर गई तो उनके बाएं पैर का जो अंगूठा था वो बाहर निकला हुआ था, बाएं पैर के उसमें जूते में छेद था। प्रेमचंद में कौन सा गुण नहीं है? पोशाकें बदलने का। अगर ये इन ऑप्शनों को ले हम तो इसमें तो एक ही आएगा, पोशाकें बदलने का गुण, यानी कि दिखावा नहीं था। छेद में क्या दिखाई दे रहा था? छेद में उनकी अंगुली दिखाई दे रही थी प्रेमचंद की। उसके बाद है अगला प्रश्न हमारा, उस समय जूते का दाम क्या होगा? जिस समय हमारा लेखक प्रेमचंद जी ने फोटो खिंचवाई होगी तो लगभग पाँच रुपए में अच्छे जूते आ जाते थे उस समय। ए लेखक का जूता कहाँ से फटा हुआ था? अंगूठे के नीचे से फटा। लेखक अपने भी जूते की बात करता है, लेखक कहता है जूते तो हमारे भी फटे हुए हैं, लेकिन कहता ऊपर से वो ठीक ठाक दिखते हैं, वो कहाँ से नीचे से फटे हुए हैं जो किसी को दिखाई नहीं देते। तो अपने जूते की भी बात करता है तो कहता है मेरा जूता भी अंगूठे के नीचे से फटा हुआ है, लेकिन मैं ऊपर से उसको ठीक ठाक रखता हूँ। लेखक का हौसला प्रेमचंद की किस भाव छवि से पस्त है? उनकी व्यंग्य मुस्कान से पस्त है लेखक का हौसला। लेखक देखता है और फिर उनकी व्यंग्य मुस्कान देखता है तो वो सारी चीज़ सोच साच के वहीं रह जाता है और यह सोचने पर बाध्य हो जाता है कि लेखक जो न प्रेमचंद जी किस पर व्यंग्य मुस्कान कर रहे हैं। फतेहपुर सीकरी आने जाने में किसका जूता घिस गया था? कुंभन दास का जूता घिस गया था। कुंभन दास हमारे एक कवि हुए हैं। लेखक के अनुसार प्रेमचंद के पाँव की अंगुली उस तरफ इशारा सी करती है जिसे वे खाली स्थान करते थे, जिसे वे क्या करते थे यहाँ पर प्रेम करते थे, घृणा अलगाव लगाव, जिससे वे प्रेम करते थे। ए आएगा यहाँ पे बारहवें का। उसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, प्रेमचंद के कौन से पैर का जूता ठीक था? अब बाएं का फटा हुआ था तो दाएं का पैर का जूता ही ठीक था, ये ऑप्शन है इसका। लेखक प्रेमचंद को किस नाम से संबोधित कर रहा है? साहित्यिक पुरखे, क्योंकि उन्होंने जो है ना हमें इतना कुछ दिया है इसलिए उनको साहित्यिक पुरखे कहता है। उसमें टोपी का दाम क्या रहा होगा? लगभग आठ आने में जो है टोपी आ जाती होगी, सी ऑप्शन। लेखक का जूता कहाँ से फटा हुआ था? लेखक ने पीछे भी इसका जिक्र किया है, नीचे से फटा हुआ है, तल्ले से फटा हुआ है उनका जूता। नेम धर्म वाली कमजोरी किसकी है? यहाँ पर हमारे लेखक ने कहा जो है वो एक पात्र था होरी, किसका? उपन्यास गोदान का होरी, तो उसकी जो है वो नेम धर्म की कमजोरी है। और कहते हैं कि होरी के रूप में लेखक ने प्रेमचंद ने खुद को चित्रित किया है होरी के रूप में, तो इसका ऑप्शन हमारा रहेगा सी होरी। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, नेम धर्म वाली कमजोरी किसकी रही है? होरी की रही है। अठ, अगला प्रश्न है, प्रेमचंद ने के लिए नेम धर्म क्या है? प्रेमचंद के लिए मुक्ति ही नेम धर्म है। प्रेमचंद जो है, क्योंकि उनके उपन्यासों में स्पष्ट दिखाई देता है। लेखक के अनुसार प्रेमचंद ने अपना जूता किस पर आजमाया है? टीले पर आजमाया है उसने अपना जूता, डी आएगा। प्रेमचंद किस चीज़ का महत्व नहीं जानते थे? पर्दे का महत्व नहीं जानते थे प्रेमचंद कि ये छुपा के रखूं और ताकि किसी को दिखे ना, तो इसलिए पर्दे का महत्व नहीं जानते। प्रेमचंद को क्या पसंद नहीं था? उनको दिखावा पसंद नहीं था।
वे जो है वो दिखावे में विश्वास नहीं करते थे। लेखक को प्रेमचंद का क्या चुभ रहा है? लेखक को प्रेमचंद का फटा हुआ जूता चुभ रहा है कि इतना बड़ा महान साहित्यकार और फटे हुए जूते में फ़ोटो खिंचवा रहा है। जिसके देख दुख उपजत है तिनको करबो पर सलाम। यह कथन किसका है? यह कुंभन दास का है, जो सूरदास कालीन कवि हुए हैं हमारे कुंभन दास, ब्रज भाषा में काव्य है इनका। टीले को बरकरार बाजू में निकलने का आशय है समस्याओं को अनदेखा करना। टीले को बरकरार बाजू में निकलने, यानी कि टीला पड़ा रहोगा, हम बाजू से निकल जाएँगे, तो यानी कि समस्या को अनदेखा करना आएगा इसका डी ऑप्शन। उसके बाद अगला है हमारा पाठ मेरे बचपन के दिन, सातवां पाठ है हमारा गद्य का। महादेवी वर्मा इसकी लेखिका है। दोस्तों महादेवी वर्मा के बारे में थोड़ा सा आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि महादेवी वर्मा के बारे में कई बार बहुत कुछ पूछ लिया जाता है। बहुत बड़ी लेखिका रही है महादेवी वर्मा और छायावाद के चार स्तंभों में से एक थी ये, पंत प्रसाद निराला और महादेवी। महादेवी के जन्म की यदि बात करें तो इनका जन्म 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में हुआ था। एक प्रतिष्ठित परिवार में इनका जन्म हुआ था, लेकिन उस समय लड़कियों को जल्दी ब्याह कर देने की प्रथा थी, तो इनका ब्याह भी नौ वर्ष की आयु में ही हो गया था। लेकिन जो आगे जब ये जहाँ पे गए वहाँ का दकियानुसी प्रवृत्ति के लोग थे, ज़्यादा इनकी बनी नहीं और इनका विवाह जल्दी टूट गया था। लेकिन इन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रखी और इन्होंने इसी प्रकार एमए की और पीएचडी की और उसके बाद प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्राचार्य के पद पर आसीन रही और वहाँ पर ये हॉस्टल का जो वार्डन का जो था वो इनके पास ही था और इनका काफ़ी सारा जीवन वहाँ बीता। तो इस तरह इन्होंने बहुत कुछ लिखा है। यदि इनकी रचनाओं की बात करें इस और ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ सतासी को इनका देहांत हो गया था। रचनाओं की बात करें तो काव्य भी लिखा है इन्होंने, गद्य भी लिखा है। गद्य में संस्मरण, रेखा चित्र इस प्रकार इनके बहुत फ़ेमस महत्वपूर्ण है। और काव्य में निहार, रश्मि, निर्जा, सांध्य गीत, दीप शिखा, यामा इनकी रचनाएँ हैं। इनको पुरस्कार भी मिला है इनकी रचना यामा पर, जो बाकी सारी रचनाओं का एक संग्रह है। और नारी साहित्य भी है इनका, श्रृंखला की कड़ियाँ, रेखा चित्र भी है, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएँ। इस प्रकार इनका जीवन जो है वो पशु पक्षियों और हॉस्टल के बच्चों के साथ ही बीता है अधिकतर जीवन, तो इनकी रचनाओं में स्पष्ट दिखाई देता है। तो यहाँ पर ये नहीं पशु पक्षियों की बात नहीं है, यहाँ एक अपने जीवन के बारे में बताया है लेखिका ने, मेरे बचपन के दिन, कि उन्होंने अपने बचपन कैसे बिताया था और किस प्रकार उनका बचपन रहा था। तो सबसे पहले इसकी लेखिका का नाम महादेवी वर्मा है। बचपन की स्मृतियों में एक विचित्र सा क्या होता है, एक विचित्र सा आकर्षण होता है। दोस्तों हम बचपन की बातें याद करते हैं तो उसकी ओर हम खींचे चले जाते हैं। महादेवी वर्मा के परिवार में लगभग कितने वर्ष कोई लड़की नहीं हुई थी? लगभग 200 वर्ष तक कोई लड़की नहीं थी। और 200 वर्ष के बाद जब महादेवी का जन्म हुआ तो लोगों ने उसको देवी का अवतार ही मांग लिया था, दुर्गा। महादेवी वर्मा की कुल वर्मा की कुल देवी थी? उनके जो हर एक का इष्ट देवता होता है जिसको कुल देवता बोलते हैं या कुल देवी बोलते हैं, तो दुर्गा उनकी कुल देवी थी उनके परिवार की, दुर्गा की उपासना करते थे वो लोग। महादेवी वर्मा की माँ कहाँ से आई थी? जबलपुर से आई थी उसकी माँ, बी ऑप्शन है। लेखिका ने पांचवी कक्षा में किस गर्ल्स संस्थान में प्रवेश ले लिया था? क्रास्थवेट में उन्होंने प्रवेश ले लिया था, जहाँ उच्च घरानों के बच्चे अक्सर पढ़ते थे। छात्रावास के हर कमरे में कितनी लड़कियां रहती थी? हॉस्टल में रहती थी वो, तो हर कमरे में जो है वो चार लड़कियां रहती थी, सी ऑप्शन है। महादेवी वर्मा को छात्रावास में कौन सी लड़की मिली थी? सुभद्रा कुमारी चौहान, जो बाद में वो भी बहुत बड़ी लेखिका है, जिनकी कविता है महारानी लक्ष्मीबाई की, काफ़ी फेमस है सुभद्रा कुमारी चौहान की, तो वो उनको हॉस्टल में मिली थी। महादेवी वर्मा पहले किस भाषा में कविता करती थी? पहले वो ब्रज भाषा में लिखती थी, क्योंकि उनके घर में जो है ब्रज भाषा को ज़्यादा महत्व दिया जाता था। हालांकि महादेवी वर्मा को उसने लिखा अपने बारे में कि मेरी माँ ब्रज भाषा में गीत गाती थी, लेकिन मुझे इतनी अच्छी नहीं लगती थी, फिर भी उसने वो सीखनी पड़ी थी उसको। सुभद्रा कुमारी चौहान ने महादेवी वर्मा की तलाशी कहाँ की ली थी? उसके डेस्क की तलाशी ली थी, उसकी किताबें टटोलने के लिए कि इसने किताबें कहाँ छुपाई है दी। महादेवी वर्मा और सुभद्रा कुमारी चौहान की कविताएं किस पत्रिका में छपती थी? उसमें पत्रिका निकलती थी स्त्री दर्पण, जब ये स्टूडेंट थी उस समय उसमें इनकी रचनाएं छपती थी। महादेवी वर्मा को कवि सम्मेलनों में लगभग कितने पदक प्राप्त हुए थे? लगभग सौ के करीब उनको कवि सम्मेलनों में, बचपन से ही कवि सम्मेलनों में जाने लगी थी, कविताएं गाने लगी थी छोटी उम्र से ही, और बहुत लोग उसकी उनकी कविताओं पर वाहवाही करते थे। महादेवी वर्मा ने चांदी का कटोरा किससे ले लिया था? जब उसने अपने कवि कॉलेज में काव्य पाठ किया था तो गांधी जी से उन्होंने चांदी का कटोरा ले लिया था महादेवी वर्मा ने। गांधी जी आएगा इसका अभी। उसके बाद मराठी लड़की जबुनिशा कहाँ की रहने वाली थी, कहाँ से आकर महादेवी वर्मा के साथ रह रही थी? कोल्हापुर से आई थी वो, जो उनकी रूममेट थी। मनमोहन को नाम दिया था किसने? ताई ने नाम दिया था मनमोहन को, भाई है महादेवी वर्मा का, ए। उसके बाद लेखिका की माँ सबसे पहले उन्हें क्या पहन पढ़ना सिखा था? लेखिका की माँ ने सबसे पहले पंचतंत्र की कहानियाँ जो थी वो उसको पढ़नी सिखाई थी। लेखिका को उर्दू फारसी सिखाने के लिए कौन आया करते थे? मौलवी आते थे, क्योंकि उनकी माँ जो थी वो उनके परिवार में वो चाहती थी कि उर्दू फारसी सीखे, लेकिन लेखिका को पसंद नहीं थी और वो है ना अपनी खाट के नीचे छुप जाती थी और मौलवी उनको सिखाने आते थे वो। सुभद्रा कुमारी चौहान कौन सी कक्षा में पढ़ती थी? सुभद्रा कुमारी चौहान सातवीं कक्षा में पढ़ती थी। लेखिका की माँ किस के पद गाया करती थी? लेखा की माँ मीरा के पद गाती थी, जो मीरा की जो पद है वो अपने पूजा पाठ करते समय वो उनके पदों का गान करती थी। लेखिका ने किस भाषा में लिखना आरंभ किया था? शुरू में उन्होंने ब्रज भाषा में लिखना आरंभ किया था और बाद में उनका ध्यान जो है वो हिंदी की तरफ आकर्षित हुआ। लेखिका के घर के पास कहाँ के नवाब रहते थे? जवारा के नवाब उनके घर के पास रहते थे, जिनके घर उनका आना जाना था। लेखिका को कविता पाठ में क्या पुरस्कार मिला था? चांदी का कटोरा मिला था पुरस्कार में, जो महात्मा गांधी को उन्होंने दे दिया था और बाद में उनसे वापस ले लिया था कि नहीं, मैं अपना चांदी का कटोरा नहीं दूंगी। उसके बाद लेखिका को किस बात का दुख हुआ था? कटोरा देने का, कविता न सुनाने का उनको दुख हुआ था। उस समय जो है ना उन्होंने कविता नहीं सुना पाई थी, वो इसका उनको दुख हुआ था। जेबुनिसा कौन सी भाषा बोलती थी? जेबुनिसा मराठी भाषा बोलती थी, कोल्हापुर की थी। जम्मू और गोरखपुर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर का क्या नाम था? मनमोहन वर्मा नाम था, महादेवी वर्मा के बड़े भाई थे। उसके बाद इस प्रकार हमारा महादेवी वर्मा के बचपन के इसमें कुछ और भी चीज़ें लिखी थी महादेवी वर्मा ने, थोड़ी सी जिसके बारे में मैं जिक्र कर देती हूँ। महादेवी वर्मा ने कहा कि बचपन में हम अपने, भले ही हमारे घर में नौकर चाकर थे, लेकिन हमारी माँ जो है हमें कहती थी कि अपने मोजे खुद धोया करो। यदि हम मोजे निकाल कर डाल देते थे तो वो हमें गुस्सा होती थी, अपने मोजे हमारे से खुद धुलवाती थी और अपने गंदे कपड़े जो रुमाल वगैरह होते थे वो भी कहती थी खुद धो। तो इस प्रकार ये बचपन से ही उनको आदत मिली थी, उनकी माँ से संस्कार मिले थे कि अपना काम खुद करो। और इस प्रकार महादेवी वर्मा ने अपने कुछ संस्मरण साझा किए हैं। और जो वो नवाब थे उनके घर उनका आना जाना था, वो किस प्रकार की नवाबी थी, इसके बारे में भी उन्होंने थोड़ा सा बताया है। तो चलिए अगला पाठ है हमारा एक कुत्ता और एक मैना, हजारी प्रसाद द्विवेदी, जो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के भाई थे हजारी प्रसाद द्विवेदी, उनका ये लेख है एक कुत्ता और एक मैना। इसके बारे में उन्होंने क्या लिखा है? यदि हजारी प्रसाद की बात करें, कुत्ता और मैना की बाद में करेंगे, हजारी प्रसाद की बात करें तो इनका जन्म भी 1907 में ही हुआ था, बलिया में हुआ था। इनका आर दुबे के छपरा गांव में इनका जन्म हुआ था। इन्होंने पहले ज्योतिषाचार्य की उपाधि अर्जित की थी और 1930 में शांति निकेतन में हिंदी अध्यापक के पद पर नियुक्त हुए। शांति निकेतन जो रविंद्रनाथ टैगोर का था। भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म भूषण की उपाधि भी दी गई और उन्नीस सौ उनासी में, सेवेंटी नाइन में इनका देहांत हो गया था। बहुत कुछ लिखा है इन्होंने, हिंदी साहित्य के इतिहास पर भी बहुत कुछ लिखा है और इनकी रचनाएं जो है वो ज़्यादातर समीक्षात्मक ग्रंथ है, उपन्यास है। उपन्यास इनके दो है, बाणभट्ट की आत्मकथा और चारुचंद्र लेख, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, याद रखने चाहिए आपको। निबंध संग्रह इनके आपने एमए में भी पढ़ा था, अशोक के फूल और विचार प्रवाह है, विचार और वितर्क और कल्पलता। अशोक के फूल और कल्पलता दोनों थे एमए के सिलेबस में, तो ये इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना आप। समीक्षात्मक ग्रंथ है इनका सूर साहित्य, हिंदी साहित्य की भूमिका, मध्यकालीन धर्म साधना, सूर और उनका काव्य, नाथ संप्रदाय, कबीर, मेघदूत, एक पुरानी कहानी, हिंदी साहित्य का आदिकाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, और लालित्य मीमांसा, ये इस प्रकार इनके कुछ समीक्षात्मक ग्रंथ भी है जो इन्होंने आलोचनात्मक ग्रंथ कह सकते हो आप इनको। और प्रस्तुत पाठ जो है इनका एक मैना कुत्ता और एक मैना, ये शांति निकेतन में कुत्ता और मैना थे उन्हीं के बारे में है। छोटे छोटे टॉपिक लेके लेखक को प्रभावित करते थे और वो लिख देते थे। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित अपनी स्मृतियों को इसके माध्यम से उजागर किया है, आत्मकथात्मक शैली में प्रस्तुत किया है इसको। एक दिन लेखक परिवार सहित गुरुदेव से मिलने के लिए गए थे उनके पुराने घर में, जो तीन मंजिला घर था, वो शांति निकेतन को छोड़कर गुरुदेव, गुरु रविंद्रनाथ टैगोर स्वास्थ्य ठीक ना होने के कारण अपने पुराने घर श्री निकेतन में चले गए थे। वो लगभग शांति निकेतन से दो किलोमीटर की दूरी पर था। शांति निकेतन में एक कुत्ता था जो गुरुदेव से बहुत प्यार करता था और जिसको वो गुरुदेव शांति निकेतन में ही छोड़ आए थे, लेकिन वो बाद में ढूंढता ढूंढता दो किलोमीटर का फासला तय करके गुरुदेव के पास पहुंच गया था। और जब वो गुरुदेव के पास पहुंचा तो उन, उन गुरुदेव ने उनको बहुत ही प्यार से सहलाया, जिसके कारण वो भाव विभोर हो उठा। इसी प्रकार एक दिन वो और एक बात का उल्लेख किया है लेखक ने यहाँ पे। वो कहते हैं एक दिन वो गुरुदेव के साथ घूम रहे थे और वहाँ उन्होंने देखा कि एक लंगड़ी मैना जो है वो फुदक रही थी और गुरु ने उस लंगड़ी मैना को देखा और कहा कि एक दिन यह फुदकती फुदकती भाग जाएगी और उसके बारे में भी इन्होंने कुछ लिखा है। कुत्ता जो है वो किस प्रकार एक स्वामी भक्त होता है और मैना जैसा प्राणी जो है किस प्रकार जो है वो करुण भाव दिखाई तो देता है, लेकिन वास्तविकता क्या होती है इसी के बारे में ये पाठ है थोड़ा सा। तो देखिए आइए इस पाठ से संबंधित भी कुछ प्रश्न देख लेते हैं हम यहाँ पर, जो मुख्य मुख्य चीज़ें हैं उनको कवर करेंगे हम। कुत्ता और मैना पाठ के रचयिता का नाम क्या है ये तो हमें बताने की जरूरत नहीं है, हजारी प्रसाद द्विवेदी है। लेखक ने गुरुदेव शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया है? शांति निकेतन के अधिष्ठाता तो जो थे रविंद्रनाथ टैगोर, उनके लिए प्रयोग। टैगोर किस दिन कहीं और कहाँ रहते थे? टैगोर कुछ दिन कहीं और कहाँ रहते थे? वो श्री निकेतन, जैसे कि मैंने अभी बताया वो शांति निकेतन को छोड़कर स्वास्थ्य ठीक ना होने के कारण श्री निकेतन चले गए थे। तीसरी मंजिल तक पहुंचने के लिए सीढ़ियाँ किसकी बनी हुई थी? सीढ़ियाँ लोहे की बनी हुई थी जिस पर चढ़ना बहुत ही मुश्किल था। दर्शनार्थी लेकर आए हो क्या? यह वाक्य किसने कहा था? यह रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था कि कई लोग होते थे उनके दर्शन करने के लिए आते थे। गुरुदेव का कुत्ता ऊपर तीसरी मंजिल पर कैसे आया? धीरे धीरे उन सारी सीढ़ियों पर जो लोहे की बनी हुई थी उन पर चढ़ चढ़ के वो आ गया था वहाँ पे। गुरुदेव को कुत्ते को लक्ष्य कर लिखी गई कविता कहाँ छपी थी? उनकी आरोग्य पत्रिका थी जिसमें वो छपी थी। कवि ने भाषाहीन प्राणी की करुण दृष्टि में क्या देखा था? उन्होंने मानव सत्य देखा था भाषाहीन प्राणी की। ये कुत्ता जो है उसमें उन्होंने मानव सत्य को देखा था। ए उसके बाद गुरुजी चिंता भस्म आश्रम में कहाँ से लाया गया था? गुरु जी की चिता भस्म आश्रम में कहाँ से लाया गया था? उनकी उनकी चिता की भस्म आश्रम में कोलकाता से लाई गई थी। सी आएगा इसका ऑप्शन। उसके बाद है अगला हमारा, चिता भस्म के साथ अन्य आश्रमवासियों ने कौन उत्तरायण तक गया था? कुत्ता जो था ना, जो चिता भस्म को जब उसमें प्रवाहित करने के लिए गए थे तो कुत्ता भी उनके साथ गया था। वो गुरुदेव से बहुत प्यार करता था, मूक प्राणी होने के बाद भी सारे भावों को समझता था। गुरुदेव के द्वारा कौओं के बारे में पूछे जाने पर कितनी देर बाद कौवे दिखाई दिए? देखिए एक दिन पार्क में घूम रहे थे, कहते हैं कि गुरुदेव छोटी छोटी बातों को नोट करते थे। एक दिन पार्क में घूम रहे थे गुरुदेव, तब उन्होंने पूछा कि यहाँ पर बहुत सारे कौवे आते थे, आजकल वो क्यों नहीं आते? तो तब लेखक ने तो देखा कि ये तो बात कभी हमने ध्यान ही नहीं दी, लेकिन बाद में पता चला कि हाँ आजकल वाकई में कम आ रहे हैं। तो एक सप्ताह बाद जो है कौवे फिर से दिखाई दिए थे वहाँ पे, एक सप्ताह आएगा।
लंगड़ी मैना को गुरुदेव ने क्या कहा था? यूथ भ्रष्ट कहा था। लंगड़ी मैना जो है आजकल के युवाओं का प्रतिनिधित्व करती है, यूथ भ्रष्ट है, वो स्वार्थी है, जैसे ही थोड़ी ठीक होगी यहाँ से कैसे फुर उठ जाएगी पता भी नहीं चले। लेखक ने मैना को कहा था करुण, कहता कि ये ऊपर से करुण है, सिर्फ दिखाती है करुण, लेकिन हृदय से कुछ और है। रात के अंधकार में झनकारता है, झिंगुर झनकारता है, झिंगुर की आवाज आती है रात में। श्री निकेतन कितनी मंजिलों का था? श्री निकेतन तीन मंजिलों का था, जो गुरुदेव का पुराना घर था। लेखक किन के साथ श्री निकेतन गया था? लेखक परिवार के साथ गया था श्री निकेतन, क्योंकि वहाँ हम लोगों से थोड़ा दूर जाना चाहता था। कुत्ता कितने मील की यात्रा करके वहाँ गया था? शांति निकेतन से श्री निकेतन दो मील था, तो दो मील। कुत्ते के नीरव लोचन में क्या समाया हुआ था? भावों का भवन, यानी कि भाव उनके थे, उसके नीरव आंखों में भावों का भवन समाया हुआ था। उसके बाद गुरुदेव ने अध्यापक के किसके गायब होने की बात की थी? गुरुदेव एक अध्यापक के साथ टहल रहे थे तो उन्होंने कहा कि कोई कहाँ गायब हो गए। परितृप्ति होती है, परितृप्ति पर परि प्लस तृप्ति से दो बना है, यानी कि संतुष्टि। दूसरों के लिए जो भाव उत्पन्न होते हैं मन में जो कार्य करके, उसको परितृप्ति यानी कि संतुष्टि कहते हैं। ए आएगा यहाँ पे। उसके बाद जो है इस प्रकार हमारा ये सात आठ पार्ट थे हमारे गद्य-खंड के, ये पूरे हुए। दोस्तों आपने पूरी वीडियो देखी होगी, तो अब चलिए ये इस प्रकार एक अगली वीडियो के साथ जल्दी मैं प्रस्तुत होंगी। इस को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर करें, कमेंट्स दे, लाइक करें, और दोस्तों जो नए हमारे अभी आए हैं हमारे नए नए दोस्त, वो इसको सब्सक्राइब करें। और इसी के साथ धन्यवाद। जल्दी हम दूसरी वीडियो के साथ उपस्थित होंगे।